इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपराध की उचित एवं निष्पक्ष विवेचना को लेकर अपर मुख्य सचिव गृह की अध्यक्षता में गठित कमेटी के फैसलों को दो माह के भीतर प्रभावी रूप से लागू करने का निर्देश दिया और कहा कि भारतीय आपराधिक न्याय प्रशासन प्रणाली अपने मानव अधिकार एवं मानव गरिमा बनाए रखने के काफी ऊंचे पायदान पर पहुंच गई है। न्यायमूर्ति संजय कुमार सिंह ने कहा कि हमारे न्यायशास्त्र में जब तक दोषी न साबित कर दिया जाए, हर अभियुक्त निर्दोष माना जाता है। इसलिए अभियुक्त को सही व निष्पक्ष विवेचना एवं स्वच्छ विचारण तथा संतुलित अभियोजन का अधिकार है। कोर्ट ने कहा, सही एवं पूर्वाग्रह रहित विवेचना आपराधिक न्यायशास्त्र का मूलभूत आधार है, जो संविधान के अनुच्छेद 20 व 21 की अवधारणा के अनुरूप है। कोर्ट ने कहा, हर अपराध की विवेचना कानून के मुताबिक पूरी की जानी चाहिए। सही विवेचना विवेचक का प्रथम दायित्व है। प्रत्येक सभ्य समाज में पुलिस को विवेचना कर अपराधियों को दंडित कराने का अधिकार है। समाज हित में जांच एजेंसी ईमानदार व निष्पक्ष होनी चाहिए, उसे झूठे सबूत इकट्ठा नहीं करना चाहिए, अन्यथा आम लोगों को एजेंसी से भरोसा उठ जाएगा। कोर्ट ने अपर मुख्य सचिव गृह की कमेटी के फैसलों को अक्षरशः लागू कर निर्देश देते हुए प्रदेश के सभी मुख्य चिकित्सा अधिकारियों इस बार सभी पुलिस अधीक्षकों को प्रेषित करने का निर्देश दिया। कोर्ट ने पीड़िता के बयान महिला अधिकारी द्वारा पीड़िता के बयान को कमतर करने की दिशा में दर्ज नहीं कराने का निर्देश दिया है। कोर्ट ने आदेश रामपुर के वसीम, अलीगढ़ का आका, के आकाश व नवाबगंज प्रयागराज के विवेक सिंह की अपील व जमानत अर्जी की सुनवाई करते हुए दिया है।